Aaswad Ghar Ki rasoi se मैं आप सबका स्वागत करती हूँ। आज हम बनाने जा रहे हैं chicken bhuna masala. ये खाने में बहुत ही टेस्टी और बहुत ही डिलीशियस होता है। इसका स्वाद बाकी जो हम ग्रेवी वाला चिकन बनाते हैं उससे बिल्कुल हटकर होता है। तो आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा ये recipe. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे लिया हुआ है एक किलो चिकन। देखिए मैंने लेग पीस में कट लगा लिए हैं और इसे विनेगर और नमक से अच्छी तरह से मैंने धो लिया है। विनेगर से और नमक से अच्छी तरह धो लेने के बाद हम इसे मैरिनेट करेंगे। तो मैरिनेशन के लिए हम इसे एक बाउल में ले लेंगे और इसमें हम ऐड करेंगे नमक, हल्दी पाउडर और कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। और ये ऐड करके मसालों के साथ हम इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे और 20 से 25 मिनट तक मैरिनेशन के लिए साइड में रख देंगे। देखिए हमने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। ये हम ग्रेवी की तैयारी कर लेते हैं। हमारे पाँच प्याज, टमाटर और मिर्ची और यहाँ पे हमारे सूखे मसाले। तो मैंने लिया धनिया, काली मिर्च, जीरा, लौंग, तीन इलायची, एक बड़ी इलायची, दो स्टार फूल, तेज़पत्ता और दालचीनी। आप चाहें तो ला काली मिर्च थोड़ी कम कर सकते हैं। आपको मसाले की क्वांटिटी ज़्यादा लग रही होगी पर ये मसाले ज़्यादा नहीं हैं क्योंकि हम इस इन्हीं मसालों से अपना चिकन बनाने वाले हैं और कोई भी मसाला ऐड नहीं करने वाले। तो इन मसालों को हम धीमी आंच पे भून लेंगे। हाई फ्लेम पे हमें नहीं भूनना, धीमी आंच पे भून लेंगे। इसमें से अच्छी सी खुशबू रिलीज़ होने तक हमें भून लेना है। तो देखिए हमारे मसाले चटक चुके हैं। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे और ठंडा करके हम इन्हें ग्राइंड कर लेंगे। फाइन पाउडर कर लेना है हमें अपने मसालों का। देखिए हमारी प्याज और टमाटर भी बारीक कट लिया है मैंने। उसी कढ़ाई में मैं तेल ऐड करूँगी। मैं सरसों के तेल में ये बना रही हूँ, आप चाहे तो नॉर्मल वेजिटेबल ऑयल में भी ये बना सकते हैं। देखिए मैंने तेल ऐड कर दिया और यहाँ पे हमारा पाउडर भी, मसालों का पाउडर भी तैयार है। तो हमारा तेल गरम हो चुका है। हम इसमें ऐड करेंगे अपनी बारीक कटी हुई प्याज और प्याज को अच्छी तरह से हमें भून लेना है। हम इसमें कोई भी खड़े मसाले ऐड नहीं कर रहे हैं अपने चिकन में। आप चाहें तो एक आध खड़े मसाले डाल सकते हैं पर उसकी कोई ज़रूरत नहीं है। देखिए हम अपने प्याज को अच्छी तरह से भून लेंगे चला चला कर। देखिए अच्छी तरह से भून लेना, हमें एकदम ब्राउन नहीं करना अपने प्याज को, हल्के से पिंकिश ही रखने हैं, ज़्यादा हमें एकदम पका कर नहीं लेना है अपने प्याज को। तो देखिए हमारा प्याज एकदम पक चुका है, रेडी है। अब इसमें हम टमाटर और मिर्ची ऐड कर देंगे, हरी मिर्ची ऐड कर देंगे और टमाटरों को भी फिर हमें अच्छी तरह से पका लेना है।
इस ग्रेवी का अलग ही, बिल्कुल अलग ही टेस्ट आता है। आप लोग ज़रूर एक बार ट्राई कीजिएगा, आप लोगों को बहुत पसंद आएगा। और अगर ये वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और मेरे वीडियो को शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा। तो देखिए हमारे टमाटर भी गल चुके हैं। इसमें मैंने हल्दी पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और लाल मिर्च पाउडर और ऐड करेंगे हम इसमें नमक और अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। नमक हम हिसाब से ऐड करेंगे क्योंकि मैरिनेशन के वक्त भी हमने नमक ऐड किया है, तो इस बात का हमें ध्यान रखना है। और इसे हम अच्छी तरह से अब मिक्स कर लेंगे। मसालों को थोड़ा सा टम रोस्ट कर लेंगे टमाटर और प्याज के साथ और इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। ये बहुत ही टेस्टी सी recipe बनती है, आप लोग ज़रूर, आप लोगों को बहुत पसंद आएगा। और इसमें हमने ऐड किया है अदरक लहसुन का पेस्ट और अदरक लहसुन के पेस्ट को भी हमें अच्छे से पका लेना है। इसकी रॉ स्मेल बेसिकली ख़त्म कर लेनी है, हमें इतना पकाना है इसे। देखिए अच्छे से मिक्स करेंगे, बिल्कुल कच्चापन ख़त्म हो जाएगा तो तब तक हमें पकाना है। इस बात का ध्यान रखें कि कच्चा ना रहे हमारा अदरक लहसुन का पेस्ट। अच्छे से चला चला के हमें पकाते रहना है इसे। देखिए अब ये बिल्कुल रेडी है। हम इसमें अपने जो ग्राइंड किए हुए मसाले हैं वो हम इसमें ऐड कर सकते हैं क्योंकि हमारा लहसुन अदरक पक चुका है। देखिए मैंने सारा मसालों इसमें ऐड कर दिया है। बस अब हमें इसमें कोई भी मसाला ऐड नहीं करना, बस इतने ही मसालों से हमारा chicken bhuna masala एकदम रेडी हो जाएगा, बहुत ही डिलीशियस सा। तो हमें मसालों को भी अच्छी तरह मिक्स कर लेना है। लो फ्लेम पर, हाई फ्लेम पर नहीं करना हमें ये सारा काम। लो फ्लेम पर हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे अपने मसालों को। इसका क्या अरोमा आ रहा है मैं आप लोगों को बता नहीं सकती, बहुत ही अच्छी सी खुशबू आ रही है। हा हा, हमने इसमें अपना चिकन ऐड कर दिया है और चिकन को अच्छे से मसालों में मिक्स कर लेंगे। अब हमें अच्छे से चिकन को मिक्स कर लेना है और मिक्स कर लेने के बाद हम इसे ढक देंगे, ढक के अच्छी तरह से पकने देंगे। इस तरह हमारा चिकन भी भुन जाएगा और मसाले भी इसमें अच्छी तरह से पक जाएंगे। देखिए धीरे धीरे ये चिकन अपना पानी रिलीज़ करेगा और बहुत ही अच्छा सा हमारा चिकन रेडी हो जाएगा। देखिए हम इस ग्रेवी में बिल्कुल भी पानी नहीं ऐड करेंगे। जो प्याज और टमाटर हमने डाला है उसी के पानी से हमारा चिकन बहुत ही अच्छी तरह से कुक हो जाएगा। अगर आप चाहें तो थोड़ा सा पानी ग्रेवी के लिए ऐड कर सकते हैं।
ये देखिए मैंने फिर से इसे ढक दिया चलाकर। इसे हम बीच बीच में चेक करते रहेंगे और low flame, low to medium flame पर ही हम कुकिंग करेंगे। ये देखिए मैंने 10 मिनट के बाद फिर से हमारा चिकन ऐड किया तो देखिए कितना सारा पानी था इसने, चिकन ने भी अपना पानी रिलीज़ किया है और प्याज और टमाटर का भी पानी है। ये बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है हमारे चिकन से। ये फिर से मैंने ढक दिया है इसे पकने के लिए। ये देखिए 10 मिनट के बाद फिर से मैंने इसे चेक किया है। एकदम अच्छी तरह से अपने मसालों में ये चिकन पक पक रहा है। ये recipe आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आप लोगों को बहुत पसंद आएगी recipe ये। इसे मैंने फिर से ढक दिया है। ढककर हम अच्छे से पकने देंगे अपने चिकन को। देखिए हमारा चिकन एकदम बिल्कुल रेडी है, पक चुका है। इसमें मैंने हाफ़ कप पानी ऐड किया था, गर्म पानी। आप लोग भी अगर पानी ऐड करना चाह रहे हो तो गर्म पानी ऐड कीजिएगा, ठंडा पानी ना ऐड कीजिएगा। ठंडा पानी ऐड करने से हमारा चिकन कड़क हो सकता है। तो अब हमारा चिकन बिल्कुल रेडी है। मैंने इस चिकन को अच्छी तरह बहुत देर तक पकाया है और जब हम चिकन अपनी हड्डी से अपना गोश्त छोड़ने लगे तब चिकन अच्छी तरह से पक जाता है। तो आप लोग एक बार चेक कर लीजिएगा सबका चिकन पका है कि नहीं। और देखिए इसमें मैंने हरा धनिया और कसूरी मेथी ऐड कर दिया है। कसूरी मेथी ऐड करने से इसका स्वाद बहुत ही अच्छा आता है, तो आप लोग भी ज़रूर ऐड कीजिएगा। और कसूरी मेथी और धनिया ऐड करके हम चिकन को थोड़ा सा ढक देंगे थोड़ी देर के लिए, ताकि धनिया और कसूरी मेथी का सारा फ्लेवर हमारे चिकन में चला जाए। और ये चिकन आप रोटी, नान, पराठा, प्लेन राइस कैसे भी खा सकते हैं, ये बहुत ही टेस्टी बनता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय, अपना ध्यान रखें और मुझसे ज़रूर कमेंट में बताएं आपको कैसा लगा ये।